नमस्कार, आप देख रहे हैं News Zara Hatke.
नमस्कार, मैं हूं Sujeet Kumar. आज मैं बताऊंगा कैसे राजपथ से कर, कर्तव्य पथ और कर्तव्य पथ जो नाम रखा है किस तरह से वो करतब पथ हो गया है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, तो जुड़े रहिए हमारे साथ अंत तक। राजपथ अब कर्तव्य पथ हो गया है। यह पथ उस सेंट्रल विस्टा परियोजना का हिस्सा है जिसके बनने पर सवाल उठ रहे थे। जब कोरोना के समय आम जनता त्राही त्राही कर रही थी, तब विपक्ष की तरफ से सुझाव दिया गया कि इस परियोजना को रोक दिया जाए। इस पर खर्च होने वाले बीस हजार करोड़ की राशि से उन लोगों को आर्थिक सहायता दी जाए जिनकी तालाबंदी में नौकरी चली गई। उसी परियोजना के एक कर्तव्य पथ का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया है। जब इस पथ के निर्माण के लिए काम हो रहा था तब इसकी तस्वीर लेने की इजाजत किसी को नहीं थी। अपने कर्तव्य करते हुए उन मजदूरों या उपकरणों की शायद ही कोई तस्वीर आपने देखी होगी। अब जब यह बन गया है तो इसका प्रदर्शन ही इस तरह से हो रहा है जैसे केवल तस्वीर या सेल्फी के लिए बनाया गया हो। किसी का शौक विकास बनकर आपकी आंखों से उतरते हुए दिल में उतर जाए, इसके लिए कई सारे कैमरों की मदद से इस कर्तव्य पथ की शूटिंग की गई है, उनका संपादन हुआ है और पार्श्व संगीत तैयार किया गया, बैकग्राउंड म्यूजिक जिसे कहते हैं। इन सब पर किस विभाग ने और कितना पैसा खर्च किया है आप नहीं जान सकेंगे। प्रधानमंत्री के बड़े बड़े कार्यक्रमों के वीडियो इसी तरह संपादित कर मीडिया को दे दिया जाता है ताकि लोग देखना शुरू कर दें, साझा करने लगे और विकास की तस्वीर बनाकर वायरल कराने लगे। जैसे कर्तव्य पथ को ये करतब पथ बनाने पर तुले हुए हैं। सरकार के मंत्री जिस वीडियो को जारी कर रहे हैं उसे देखिएगा। ड्रोन के कैमरों की मदद से ऊपर से, नीचे से, नीचे की तरफ से देखने के लिए कहा जा रहा है। यही सत्ता की औपनिवेशिकता है जो चाहती है कि जनता उसकी इमारतों की भव्यता के सामने अपनी लघुता महसूस महसूस करे। सरकारी वीडियो में इस तरह से दिखाया जा रहा है कि जैसे आपने कभी सड़क के किनारे हरी घास न देखी हो, कभी सुंदर तालाब ही ना आप देखे हो, शौचालय ही ना देखे हो, बैठने के बेंच और फुटपाथ तो कभी देखे ही ना हो। पेड़ों की तरह से शूटिंग की गई है जैसे आपने कभी आम के बाग भी ना देखे हों, दरअसल आप अब इसी तरह से आप खुद को देखते हैं और सत्ता आपको देखती है। आप एक साधारण से मॉल को असाधारण समझकर सेल्फी खिंचाने के लिए टूट पड़ते हैं। एयरपोर्ट पे ऐसे सेल्फी खिंचवाते हैं जैसे ऐसी इमारत कभी न देखी हो, जबकि सारे एयरपोर्ट अब ऐसे ही होते हैं। तो कर्तव्य पथ को देखते ही आप यही करेंगे। हमारी आपकी चेतना इतने तक ही सिमट कर रह जाए, इसी के लिए तो फोन और सोशल मीडिया में इन वर्ष इन वर्षों में तैयार किया गया है। जब हम खुद को फोटो खिंच जाने के विषय वस्तु के रूप में देखते हैं तो सेंट्रल विस्टा को दूसरी नजर से देखने के लिए आप में वो नजर कैसे पैदा हो जाएगी? बिल्कुल सही कह रहा हूं ना मैं? यह एक पैटर्न है। तीन हजार करोड़ की लागत से सरदार पटेल की प्रतिमा बनाई गई। रेलवे में चलने वालों की दुनिया तो नहीं बदली, मगर रेलवे स्टेशन पर शीशे लगाकर फाइव स्टार से लेकर वर्ल्ड क्लास इसे बताया गया। एक निम्न मध्यम वर्गीय देश की सरकार तेज गति से उस पश्चिम की शाही इमारतों की नकल कर इन इमारतों को बनाने लगी। चित्र और मूर्ति लगाकर भारतीयता का दावा किया जाता है। लुटियन ने अरावली की इस पहाड़ी पर जिस भव्यता से इमारतों को गढ़ा था, उसी की नकल का नया विस्तार हुआ है। कर्तव्य पथ का करतब पथ बनाना आज भी जारी है। सब कुछ उसी की तरह हुआ है, केवल नाम बदलकर झांसा दिया जा रहा है कि औपनिवेशिक मानसिकता से मुक्ति पाई जा रही है। कैमरों के जरिए इस तरह दिखाया भी जा रहा है जैसे शाही है और राजा अपना शौक पूरा कर रहा है। उम्मीद है आप जनता इस पूरे प्रोजेक्ट को अलग नजरिए से भी देखने का प्रयास करेंगे, केवल उसी नजर से नहीं देखेंगे जिस जिसे आज सरकार अनेक न्यूज़ चैनलों के जरिए आपकी आंखों को सौंपने की तैयारी कर रही है। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार समिति के प्रमुख भारत के निम्न मध्यम वर्गीय देश भारत को निम्न मध्यम वर्गीय देश कहते हैं। इस देश में पच्चीस हजार महीने की कमाई जिसकी है वह चोटी के दस प्रतिशत आ जाता है। सोचिए गरीबी की यह कैसी हालत है। अर्थव्यवस्था के आकार के बढ़ने की बात कही जा रही है कि भारत फ्रांस और ब्रिटेन से आगे निकल गया, लेकिन आज आज भी भारत का नागरिक ब्रिटेन के नागरिक की औसत कमाई का पांच प्रतिशत भी नहीं कमाता। आप सोचिए, आप सेल में खरीदे गए कपड़े पहनकर सेठ जैसे तो लग सकते हैं, मगर आपको पता होता है कि आपकी जेब में पैसे नहीं थे। अगर सेल नहीं लगता तो आप ये नहीं खरीद सकते थे। इमारतों की आकार की तरह अर्थव्यवस्था का आकार इस तरह से बड़ा किया जा रहा है ताकि भारत का नागरिक कर्तव्य पथ पर भी खुद को छोटा महसूस करे और नौकरी के लिए आते जाते कर्तव्य पथों पर भी निराश मन को ढोता रहे। सरकार इन सबों की मार्केटिंग कर करतब दिखाती रहे। इमारतों के जरिए गरीब जनता को विकास का नया सिनेमा दिखाया जा रहा है। अपनी आर्थिक लघुता से शर्मिंदा होकर जी रही जनता को इमारती इमारतों के की भव्यता राहत देती होगी। प्रधानमंत्री मोदी और दूसरे राजनेता यह बात समझ गए हैं। जब तक जनता को यह समझ आएगा कि विकास की इस नई इमारत से भी उसका विकास नहीं हुआ, तब तक किसी और जगह पर भव्य इमारत के बनने का ऐसा ही वीडियो आ जाएगा जिसे आप शेयर करेंगे और जहां आप सेल्फी लेंगे। इस तरह जनता देश के सपने के नाम पर एक नेता के सपने को देखती रही। मुझे पूरा भरोसा है कि कर्तव्य पथ को देखने के लिए लाखों की भीड़ उमड़ेगी। पहले भी यह जगह आम लोगों से भरी रहती थी। इसी दिल्ली के निजामुद्दीन में सुंदर नर्सरी है, वहां भी चले जाइएगा और पूछिएगा कि किन किन लोगों ने किन किन लोगों ने इतनी सुंदर नर्सरी बनाने का कर्तव्य पूरा कर दिया, कैसे बना दिया, इसका प्रचार क्यों नहीं हुआ, चैनलों पर इसका उद्घाटन क्यों नहीं हुआ, सवा सौ करोड़ से सुंदर नर्सरी का वीडियो क्यों नहीं बनाया गया, इसकी ज़रूरत नहीं थी। इस जगह का भी एक विस्तार है, मगर यह जगह आपको बराबरी पर ले जाती है। आपकी लघुता के सामने उसकी भव्यता झुक जाती है। शायद तभी हर शनिवार और रविवार को सुंदर नर्सरी देखने के लिए कई हजार लोग टिकट खरीद कर आते हैं। किसी किसी परिवार को बीस बीस हजार लोग आते हैं। इसलिए कहता कहता हूं कि अब बहुत हो गया, कुछ अलग से देखा देखा कीजिए, कुछ अलग से सोचा कीजिए, नागरिक होने का कर्तव्य पूरा कीजिए। उसी पथ से भटकाते रहने के लिए आया है यह कर्तव्य पथ, और जिस तरह के कर्तव्य दिखाए जा रहे हैं ये कर्तव्य पथ के नाम पर कि ये कर्तव्य पथ से कहीं बदल कर करतब पथ न बन जाए। तो आपको कैसा लगा हमारा आज का वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, और हाँ, अगर आप अपने दोस्तों के साथ इसे साझा करना चाहते हैं तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए। साथ ही अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। और इसके साथ ही वो मेरे मित्र, मेरे दोस्त, मेरे दर्शक जो अभी तक सिर्फ वीडियो देख रहे हैं लेकिन हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन ज़रूर हिट कीजिए। इससे हमारा हर वीडियो, हमारा हर रिपोर्ट आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।